आज की डेट है 17 जुले 2021 एंड हमारी सवारी निकल चुकी है एक नए सफर पे नए लोकेशन पे जो लोकेशन सिलेक किया है वो है भावली डैम एंड वाटरफॉल जो की है इगतपुरी में बट दिल में फिर भी थोड़ी हिचकी चाथ है क्योंकि जैसे मैंने कहा है सेटेड़े है सो इस वीकेंड आपको पता है इन दिस कोविड सिचुएशन पिलाल वीकेंड पे सरदे संडे मोस्ट आफ टूरी स्पॉर्ट बन रख रहे हैं सरकार तो पुलीस मिल जाती है नकाबंदी रेती है पुलीस रिटन भेज देती है बहुत लोगों को देखा है हमने तो वही थोड़ा प्रोब्लेमेटिक लग रहा है मुझे सिचुएशन बट ठीक है फिर भी रिस्क ली है and we are going and in case अगर हमारे साथ ऐसे कुछ होता है तो no issues कुछ अलग प्लान कर लेंगे वहीं के वहीं अगर कुछ आसपास देखने लाएक है चोटा मोटा तो वो explore कर एंड फाइनली जर्नी एंजोई करेंगे कुछ ना कुछ एंजोईमेंट तो कर लेंगे क्योंकि गाइस मैं हमेशा पूरी जर्नी एंजोई करता हूं ना कि जस वह प्लेस जहां पे हम जा रहे है बिकॉज मेरे लिए what is important वह है नेचर के साथ कनेक्ट होना तो वह कहीं भी ज तो चलिए आप भी शामील हो जाई हमारे साथ इस छोटे से सफर में देखते आगे क्या होता है एंड या हम लोग को ना 45 मिनिट्स का फाल्तु का लेट हो गया है क्यूंकि हम लोग वैसे तो टाइम पे निकलेते बट क्या होगा कि गोडबंदर रोड से जबा रहे तो इसना कुछ रीजन से लेट हो नहीं है ऐसा हो ही गया अभी क्या करें जीदर हम लोग जा रहे है यह जो लोकेशन है भावली डैम हो मेरे घर से मतलब बोरिवली से अराउं 133 किलोमेटर है जिसके लिए अराउं धाई से तीन गंटा तो लग जाएगा क्योंकि आगे ब्रेक इसकी एक फ्रेंड है तो हम लोग टोटल ही है पाँच लोग क्या खुबसूरत नजारा है मतलब बॉर्निंग का इतना ब्यूटिफुल है मस्त सूरज निकल चुका है भार एंड ऐसा हुआ है कि बादलो ने पूरा ढख लिया उसको बारिश के काले बादलो ने तो मस्त एक डिफ्यूज लाइटिंग आ रही है जो कि पर्फेक्ट लग रही देखने में नजारा बहुत प्यारा लग तेखो सच बूलो ना इस इस बेस्ट वेडर फॉर एनी राइडिंग एनी ट्रिप सो इतना खुबसूरत लगता है इसे वेडर में कहीं भी राइड करना गाइज और एक चीज बोलना चाहूंगा कलर कॉंबिनेशन देखो आप नीचे पूरी नेचर की हर्याली हरी चद्दर है और उपर काले बादर क्या कॉंबिनेशन है देखने में भी वह इतना भैतर लग रहा है सची तो गाईज अभी हम लोग ने यहां पर हॉल्ट लिया है हम सब्सक्राइब कोवेड यहां पर बैटने नहीं देते खाने के लिए तो यहां पर अभी हम लोग सिर्फ वश्रमोंगर जाके थोड़ा फ्रेश हो के ना आगे थोड़ा ही छोटे-मोटे स्तौल है वहां पर खालेंगे उधर बेटर कुछ तो मिलेगा चलो गाइस फ्रेश हो के आता हूं जरा जल्दी यल्दी और निकलते हैं यह देखो गाइस जैसे हम लोग वहां से निकले ना बारिश चालो हो गई है पर कोई प्रॉब्लम नहीं है वैसे हम लोग ने विंचेटर पहना हुआ है मैंने तो विंचेटर की पैन भी पहनी आराम से घाड़ी चलानी है अपने को कोई खाई नहीं है गाइस यह देखो आगे जा रही है हमारी लाल परी हमारी रेड़ क्विन मतलब एस्टी बस इस बस को ना एक्चुली और ऐसी किसी नैच्रल क्लाइमेट में या गाउं के सडकों पर देखने कोई मसा आता है तो चल कोई नहीं भाई हम लोग आपके पीजे बिचया जाएंके वैसे मेरी बहुत सारी याद है इस स्टी बस के साथ बचपन से लेकर आज तक कि यूगि मैने जब इभी ट्रावल क्या है ना ममी के साथ बचपन से लेकर अभी तक काई में तो इस स्टी बस में ही किया है एंड जे मुंबई महाराष्ट्रा रात्त आणी जैन्स गाव कोड़ा है कि वहाँ जे मूल कुपना थाणा है दन्नास माहिता है या इस्टीवस मने बसाजी काय मजा है थी एंड गाइज फाइनली अभी हम लोग खाने रुखे हैं thermos जे एये सामने के इस रागे चाली हो रहा है और यहां से ये बाजू में गलाओ अर यहां से यह तकम स्ट पर्श region है बहुत सारे चॉल से दूर करें, यहां पर आप खाने रूप सकते हो, पीछे बहुत सारे होटेल से हैं, बट वहां पर बहुत पॉसली है, तो मैं यही प्रिफर करता हूँ हमेशा ट्रावलिंग में कि छोटे मोटे यह जो इसी तप्री नहीं है ना, दाबे वगरा चोटे से, इसी जगह पर ही खाना में पसंद करता हूँ कि मुझे बहुत अच्छा लगता है, इस जगह पर क्या यार सेमी टेस्ट रेता है, और उल्टा यहां पर चाय बहुत ज्यादा अच्छी मिलते है, तो ऐसी जगह में खाना बहुत पिफर करता हूँ, अभी देखो यार सामने म माहूल देखो, what a beautiful view यार, seriously, यह देखो, साइड में वाटरफॉल कितना मस्त प्यारा लग रहा है, और यह कसारा घाट में तो वाटरफॉल वगरा दिखते ही रहते हैं, बिच-बिच में देखो, यार बढ़िया लग रहा है, यह देखो, सामने देखो, क्या माहूल है, and य रिलाक्स होता है, माइंड बहुत रिलाक्स हो जाता है, यह जो दिक्रे नहीं सब यहां पर, यह सब जगह पर जाना है, इंदोर, आगरा, गाईज, अभी ज़स्ट आप यह व्यू देखो, क्या नजरा है, यह ज़स्ट ओसम, सामने भाड देखो, यार गाईज, जबरदस्त, यह पूरी इगतपूरी की माउंटन रेंज है, जो देखो, मेरे लेफ्ट से राइट तक फेली हुई है, वो देखो, उस पहाड पे क्या नजरा दिख रहा है, और मेरे उपर देखो, सूरज को पूरी तरह से ढख लिया है, बादलों ने, अरे रे, मुझे यह डाउट था, नहीं बेजेंगे शायद से करके, तो वाइस, क्या बताओं आपको मेरी दास्ता, हमारी दास्ता, कोड़ हमारे साथ एक जर्द्वरी चीज हो गई है, इतना दूर आके, वो वाटरफॉल के यहां पे, मैं लगवो एंट्रेंस है, उदर जाने का, उदर कुझी स्खड़े है, जाने ही नहीं है, कुछ नहीं कर आइसा हमें गाववालों ने बताया, तो हम लोग यहां जा रहे हैं, पर हम लोग नो बहुत रिक्वेस किया, पुलीस वो लोगो, कि हम लोग लिंदे से आये हैं, बहुत दूर से आये हैं, यार छोड़ दो, एक बार गलती से हमने तो आने मिलता है, मुश्किल से, कोरणा क बहुत रिक्वेस किया, बट नहीं जाने दिया, बट चलो ठीक है, गाववालों ने कुछ बताया है, आटम देवी करके कुछ देवी का मंदिर है यहां पर, तो वहां आम लोग इधर दी जा रहे है, उन्हें यह भी बोला कि वहां पर भी थोड़ा पानी है, आप थोड़ा नहा सकते हो गए रहा है, ऐसा कुस तो बोला है, देखते हैं अभी कितना पानी है, क्या है पता नहीं, तो अभी यहां से जा रहे है, लोगों को पूछ पूछ के यह रोड मालुम पड़ा है, आप देख रहे हो फॉक कितना आ गया है, पूरे बादल मतलब रोड पर उतर ग तो देखते हैं अभी यह रोड कहां लेके जाते हैं पूरा नीचे फॉक जमा हो गया, रोड पे फॉक है यार, तो साइड पे छोड दो, ऐसा लग रहा है बादलों में चल रहे हैं हम लोग, सी, इस जट ब्यूटिफुल गया है, तो ठीक है, यह होना ही था, एक्चुली प बंद रख रहे हैं, तो यह मुझे थोड़ा लगा था, हो सकता है, बट बोला पता नहीं है अभी यार, मुस्टफ तो लोगना हुला में बंद रख रहे हैं सब, तो बोला इधर रहेगा चालू, बड़ा इसा नहीं था, ओपट हो गया, चलो कोई नहीं, ज्यादा भी रोक के मतलब नहीं उसके लिए, शायद यही है, घाटम देवी जो मंदिर, शायद से जो हम धून रहे, तो यहां से गाई, साथ किलो मेटर पे आगे, घाटम देवी मंदिर तो यही है, यहां से साथ किलो मेटर पे बाटरफॉल है, एक, तो चलो बढ़िया है, जाते हैं अभी, वहां तो एटलिस थोड़ा तो नांने मिलेगा, खुछ तो एंजोय करने मिलेगा, ऐसी एक्सपेक्टेशन है, और होपसोर में, यहां तो चोफी वोटकेब्ली मिले जईसा भी है, खुछ तो एंजोय करने मिले, सही ही एक्सपे singsन है, चाहां बहुत मस्त यार, शाची में यार ये गाउ बहुत ही सुन्दर दिख रहा है रिनी सीजन में सब जगा पे हर्याली हर्याली हो गई हमस्त देखो मेरे लेफ्ट साइट में लोग घ्टी का काम कर रहे हैं देखो यार ऐसी खुबसूरत जगा पे मैं मेरी वाइफ की साथ बाइक पर राइड कर रहा हूं और उससे मेरी आखो को और दिमाग को भूछ शान्ती और सुकून मैसुस हो रहा है तो यार वीडियो के निचे कमेंट बॉक्स है उसमें आप कमेंट भी कर सकते हूं आप अभी फाइनली हम लोग भीगा उटरफॉल पर आ गहे हैं लखी ली नहीं यहां पे लोग भीग रहें मतलब एटलिस यहां पे अलाव धेश्य अर्श गर सकते थोड़ा भीगेंगेंगें फोल्ग करेंगे एटलिस इतना तो दिल को सुकून मिले कि जैसे आये तो हमार जाते हैं अगर कोई भी प्लान फ्लाव को बुरा नहीं मानना चाहिए इट्स पार्ट ऑफ जर्नी जर्नी में ऐसी चीजी होती रहती है प्रेंट्स अभी 220 हो गये हैं दूपयर के वाइस अभी हम लोग घर के लिए निकल चुके हैं वहाँ पे जब आपने देखा वही गाओं वाटरफॉल पे जो थे हम तो वहाँ पे थोड़ा एंजॉय किया बट पानी में ज्यादा जाने नहीं मिला पानी में थोड़ा गये और जल्दी से वहाँ पे पूलीस आ गई तो हम लोग को सबको मतलब भगा दिया तो फिर ऐसे हुआ कि वाटरफॉल पे बी जाने नहीं मिला बाट चलो ठीक है हम लोग ने क्या किया वाटरफॉल से फिर बाहरा आ गया फिर वही पे एक एसा plain greenery जैसा एक प्लेस था तो वहाँ पे फिर हम लोग ने enjoy कि अ पाफी अच्छा महोल था वहाँ पर मस्त ग्रीनरी थी उसमें हम लोग बैटे थे ठीके हम लोग को जो भी एंजॉय करने मिला ना डाट इस इनफ जो लोकेशन और जो ख्लाइमेट मिलाना हम लोग को वो एकदम मस्त था अभी दोपेर के बच चुके है 2.20 तो हम लोग अभी खाने रुके हैं खाना बाकी है लंच हमारा तो अभी लंच करेंगे और फिर गर पे निकल जाएंगे अभी हम लोग शाहपूर के आगे पहुंच गए हैं यह देखो यह बर्गर किंग है यहाँ पे हम लोग ने थोड़ा सा एक हाल्ट लिया है और वो भी इसलिए कि हमारे साथ जो दो लेडीज हैं मेरी वाइफ और मेरे दोसकी फ्रेंड तो उनको वाश्रूम जाना था थोड यहां से समझो कि एक देड़ दो घंटा तो लग जाएगा दो सबादो गंटा है तिंक सो और यहां पर प्लैंट का चूटा सा शॉप है बहुत सारी चीज़े दिख रही है फ्लार पार्ट्स वगरा है मिट्टी के प्लास्टिक के बर्तब वगरा है सो देखता हूं जरा टा कभी घर सजाने के लिए यह देखो यहां पर कप्स वगरा भी है अलग अलग तरह के डिजाइन के कप्स भी है तो चलो गाइस वीडियो भी यहां पर में एंड करता हूं जैसे दोनों आ जाएंगे हम लोग निकल जाएंगे घर पे अभी किदर रूखेंगे भी नहीं पेट करता दू मैं ट्रैवल व्लॉगर हूं मुझे नेचर की सारी जगह पे घुमना पसंद है मुझे नेचर से कनेक्ट होना पसंद है एंड मैं बाइक राइड करता हूं उसकी मेमरीज बनाता हूं एंड यूट्यूब पे अपलोड करता हूं तो इसे के साथ वीडियो एंड कर झाल झाल